हेलो स्टूडेंट्स, हमारा पाँच पॉइंट दो प्रश्नावली का पंद्रहवां प्रश्न है कि एन के किस मान के लिए दोनों समांतर श्रेणियों छः, तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ और तीन, दस, सत्रह के एनवें पद जो हैं वो बराबर होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। हमें दी गई जो एपी है वो है, पहली एपी हमारी है तिरसठ, पैंसठ और सड़सठ और दूसरी है तीन, दस और सत्रह। इन दोनों एपीओ के जो एनवें पद हैं उनके मान बराबर है, तो हमें उनके लिए एन का मान है वो ज्ञात करना है। तो पहली एपी का एनवा पद जो है वो दूसरी एपी के एनवें पद के बराबर होगा। पहली एपी के लिए ए का मान हो जाएगा हमारे पास में तिरसठ और डी का मान हो जाएगा पैंसठ माइनस तिरसठ दो। दूसरी एपी के लिए प्रथम पद ए का मान हो जाएगा तीन और डी का मान हो जाएगा दस माइनस तीन सात। इन दोनों एपीओ के एनवें पद जो हैं वो बराबर है। सूत्र हो जाएगा ए एन का A plus N minus one D बराबर A plus N minus one D, क्योंकि एन दोनों का समान है। तो अब हमारे पास में पहली एपी में ए का मान है तिरसठ, एन का मान हम ज्ञात करेंगे, डी का मान है दो। दूसरी एपी में ए का मान है तीन, एन का मान ज्ञात करेंगे, डी का मान है सात। तिरसठ प्लस इनका गुणा करें तो बन गया दो एन माइनस दो बराबर तीन प्लस सात एन माइनस सात। तिरसठ में से दो घटाएंगे तो बच जाएगा इकसठ प्लस दो एन बराबर माइनस सात में से घटाएंगे चार तो बच जाएगा माइनस का चार, सात एन माइनस चार। अब हम एन वाली राशि एक तरफ ले आते हैं और दूसरी राशियाँ एक तरफ इकट्ठी कर लेते हैं। तो यहाँ पर है दो एन, सात एन इधर आके हो जाएगा माइनस का, बराबर में है माइनस का चार, इकसठ प्लस का इधर आके हो जाएगा माइनस का, तो ये बन गया माइनस पैंसठ। दो एन में से घटाएंगे माइनस सात एन तो बचेगा माइनस का पाँच एन, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। एन का मान निकालेंगे तो पैंसठ में भाग कर देंगे हम पाँच का, तो आ जाएगा तेरह। इसलिए दोनों एपी के तेरहवें पद समान है, दोनों एपी के तेरहवें पद एक समान है।
आगे हमारा है सोलहवां प्रश्न, जिसके अंदर वह एपी ज्ञात कीजिए जिसका तीसरा पद सोलह है और सातवां पद जो है वो पाँचवें पद से बारह अधिक है। तो इस एपी का तीसरे पद का मान तो हमारे पास में है सोलह और सातवां पद जो है वो पाँचवें पद से बारह अधिक है। सातवें पद का मान पाँचवें में बारह जोड़ने पर आ जाएगा और तीसरे का मान है इसमें सोलह। तो इन दोनों को हल करेंगे तो इसमें दो समीकरणें बन जाएगी। एपी के तीसरे पद का मान है सोलह, तो इसकी समीकरण बन जाएगी ए प्लस तीन माइनस एक डी बराबर इसके हो जाएगा सोलह, और इसका हम गुणा कर देंगे तो ये बन जाएगा ए प्लस तीन में एक घटाएं तो बन जाएगा दो डी बराबर सोलह। और हमें दे रखा है कि सातवां पद जो है वो पाँचवें से बारह अधिक है, तो सातवां पद हो जाएगा ए प्लस सात माइनस एक डी और पाँचवां हो जाएगा ए प्लस पाँच माइनस एक डी प्लस बारह। तो ये हो जाएगा ए प्लस छः डी बराबर ए प्लस पाँच में एक गया चार डी प्लस बारह। तो अब ए और चार डी का करते हैं पक्षांतरण, इस तरफ ले आते हैं, दोनों हो जाएंगे माइनस के, माइनस का ए और माइनस का चार डी बराबर बच गया बारह। ए से ए कट गया, छः डी में चार डी घटाए तो बच गया दो डी, दो डी बराबर बारह हो गया और डी का मान हो गया बारह बटे दो छः। अब हमारे पास में डी का मान आ गया छः, इसको हम इस समीकरण एक में रख देंगे। समीकरण एक में डी बराबर छः रखने पर तो ये बन जाएगा ए प्लस दो गुणा छः बराबर में सोलह और ए प्लस बारह बराबर सोलह, तो ए का मान हो जाएगा सोलह माइनस बारह बराबर चार। अब हमें ए का मान भी ज्ञात हो गया और डी का मान भी ज्ञात हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, आगे हमें इसमें समांतर श्रेणी बनानी है। तो वह समांतर श्रेणी क्या बनेगी, इसका पहला पद तो हो गया चार, दूसरा पद बन जाएगा पहले पद में सार्वंतर जोड़ दो दस बन गया, तीसरा पद दूसरे पद में सार्वंतर जोड़ दो तो सोलह बन जाएगा, चौथे पद के लिए तीसरे पद में सार्वंतर जोड़ दो तो वो बन जाएगा बाईस। इस प्रकार वह ए पी बन गई चार, दस, सोलह और बाईस, जिसमें तीसरे पद का मान तो देखो सोलह है, सातवां पद जो होगा वो पाँचवें से बारह अधिक हो जाएगा।